हेलो बच्चों, let's read this question. It says when an object is kept within the focus of a concave mirror. एक ऑब्जेक्ट को concave mirror के फोकस के अंडर रखा है, मतलब फोकस से बाहर नहीं लेके गए, फोकस जितने डिस्टेंस के अंडर रखा है। An enlarge image is formed behind the mirror. तो मिरर के पीछे बिहाइंड द मिरर एक एनलार्ज इमेज बनती है। तो आपको इमेज का नेचर बताना है। देखो गाइस, जब आप ऑब्जेक्ट को कहाँ रखते हो, विद इन फोकस रखते हो, किसमें, concave mirror में। ये पोल, ये फोकस, ये centre of curvature. Within pole मतलब यहाँ रखा है, विद इन फोकस मतलब फोकस के अंडर रखा है, फोकस के बियॉन्ड लेके नहीं गए। सपोज करो फोकस आपको दे रखा है किसी मिरर का, फोकल लेंथ दे रखी है पंद्रह सेंटीमीटर, तो जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो पंद्रह से छोटा है, ठीक है ना। तो ये हो गया विद इन फोकस, ठीक है, मतलब पंद्रह सेंटीमीटर यानी फोकल लेंथ से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होगा, छोटा होगा। तो ये केस बोला हुआ है हमें। अब आपको पता है पोल और फोकस के बीच में रखूँ तो उसका रे डायग्राम बनाऊँ, तो पहली रे कौन सी ले लूँ मैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर वाली ले लूँ, तो ये अपनी पाथ को रिट्रेस कर लेगी। ये कैसा होता है, नॉर्मल इंसिडेंस होता है। दूसरी रे ले ली मैंने पोल से पास होने वाली, तो ये ऑब्लिक इंसिडेंस होता है, तो ऐसे चली गई। तो आप देख रहे हो अगर इन्हें मैं बैक एक्सटेंड करूँ, इन रेस को मैं बैक एक्सटेंड करूँ, तो ये यहाँ मीट कर रही हैं, तो ये आपकी कैसी बन गई, इमेज बन गई ना, ये इमेज बन गई, ठीक है। और ये आपका ऑब्जेक्ट था। तो आप देख रहे हो इमेज कैसी बन रही है, एक तो वर्चुअल बन रही है, एक इरेक्ट बन रही है। वर्चुअल क्यों है, क्योंकि रेज एक्चुअल में मीट नहीं कर रही, ठीक है ना। तो इमेज क्या बनेगी, वर्चुअल बनेगी, इरेक्ट बनेगी। अच्छा, अब इमेज बड़ी भी तो बन रही है ऑब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट छोटा है, और कैसी बनेगी, एनलार्ज बनेगी। कैसी बनेगी, एनलार्ज। तो नेचर कैसा हो गया इमेज का, वर्चुअल इरेक्ट। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, option D is correct. Okay, so I hope you have understood it well. Good luck.